Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो की आपके लिए बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही इंटरेस्टिंग जो अपडेट है वो लेकर आ चुका हूँ। यानी कि आपकी जो जॉब लोकेशन यहाँ पर देखने को मिलेगी वो आपको दिल्ली देखने को मिलेगी। ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट और जो सबसे इंटरेस्टिंग बात है वो आपकी यहाँ पर होने वाली है कि आपकी जो जॉब लोकेशन है वो आपकी रहेगी दिल्ली। और बहुत ही शानदार हॉस्पिटल की तरफ से जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। देख लीजिएगा, सर गंगाराम हॉस्पिटल की तरफ से वैकेंसी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। इसके अंदर आपकी जो पोस्ट रहने वाली है वो रहेंगी स्टाफ नर्स की पोस्ट, यानी कि नर्सिंग ऑफिसर और जो लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो इन सभी पोस्टों के बारे में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक आप जरूर बने रहें। जो भी मेरे प्यारे साथी इस चैनल के साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको टाइम से सारी अपडेट मैं आपको ऐसे ही प्रोवाइड करवाता रहूँगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, सर गंगाराम हॉस्पिटल की तरफ से वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में अगर मैं चर्चा करूँ तो S G R H dot com क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई है। इसी ऑफिशियल वेबसाइट से आपके जितने भी एप्लीकेशन फॉर्म है सारे आपके अप्लाई होंगे। किस प्रकार से आप एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करेंगे वो चीज़ भी आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको साइट का जो डैशबोर्ड है वो आपका ओपन हो चुका है और आपको यहाँ पर क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। ओवरव्यू देखने को मिलेगा, जॉब ओपनिंग देखने को मिलेगा, employee benefit, career opportunity, application process, diversity. और तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली जॉब ओपनिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप क्या करोगे, जॉब ओपनिंग के ऊपर आप क्लिक कर दोगे तो आपके पास जिसका जो ऑफिशियल जो पेज है वो आपका ओपन होकर आ जाएगा। और इस ऑफिशियल पेज के ऊपर आपको मैं बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी जो भर्तियां हैं वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, ठीक है। थोड़ा सा साइट, ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिएगा, इसका जो ऑफिशियल जो पेज है वो पेज आपका ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको जो भर्ती है वो आपको कौन कौन सी दी गई है, बायो इन्फॉर्मेटिशियन की है, ठीक है, परफ्यूजनिस्ट की है, आईसीयू टेक्नीशियन की पोस्ट है, डेमी चीफ डी पार्टी की पोस्ट है। सबसे इम्पोर्टेंट पोस्ट जिस चीज़ का आप वेट कर रहे थे, नर्सिंग ऑफिसर की भी आपको यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको अवेलेबल कराई गई है। यहाँ पर देख लीजिएगा, नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है, डिटेल में चर्चा करेंगे कौन कौन कैंडिडेट इसके अंदर क्वालिफाई होंगे। लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है, लैब टेक्नीशियंस की आपको फ्रोजन सेक्शन की तरफ से, यानी कि अलग अलग सेक्शन की तरफ से आपको यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको अवेलेबल कराई गई है। तो इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताने वाला हूँ कि इसके नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है, यहाँ पर देख लीजिएगा, पोस्ट का कोड आपका 2544 पोस्ट का कोड रहने वाला है। अप्लाई करना हो तो अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है, डिटेल जाननी हो तो आपको डिटेल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्या करोगे, डिटेल के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक कर दोगे तो आपके पास यहाँ पर डिटेल का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल मिलेगी, कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। जॉब डिटेल देख लीजिएगा, जॉब का कोड 2544 रहने वाला है। पोस्ट का नेम नर्सिंग ऑफिसर की आपकी यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। असेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। तो BSc nursing candidate, GNM candidate क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर क्या कर पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि जीएनएम और बीएससी दोनों कैंडिडेट क्या करेंगे, इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ कि यहाँ पर जिनके पास एक्सपीरियंस है वो कैंडिडेट अपना एक्सपीरियंस लगा दीजिए, और अगर जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो वो फ्रेशर भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैक्सिमम आपका फोर ईयर का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर किसी कैंडिडेट के पास अगर फोर ईयर का अगर एक्सपीरियंस है तो वो आप क्या कर सकते हैं, अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर लगा सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर देख लीजिएगा स्पष्ट लिखा हुआ है फ्रेशर मे आल्सो अप्लाई, यानी कि फ्रेशर कैंडिडेट भी क्या कर पाएंगे, इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। फ्रेशर जो हाल ही में यहाँ पर नर्सिंग पास आउट हुए हैं वो साथी इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी ये रहेगी कि डीएनआरसी का आपके पास क्या होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, यानी कि दिल्ली नर्सिंग काउंसिल्स का आपका पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। ये सारी डिटेल जानने के बाद आपको क्या करना है, डायरेक्ट सीधा अप्लाई के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो इसका जो ऑफिशियल जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका ओपन होगा, और ऑफिशियल एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर आपको देख लीजिएगा वैकेंसी का फॉर्म यहाँ पर निकल कर आ चुका है, नर्सिंग ऑफिसर पोस्ट के लिए रहने वाला है। इसके अंदर आपको अपना फुल नेम लिखना है, ठीक है। उसके बाद father name, D O B, email, phone number. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखना, ये दोनों चीज़ ईमेल और फ़ोन नंबर, ये दोनों चीज़ आपको बिल्कुल करेक्ट लिखनी है। इस चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान रखना, क्योंकि आगे की जो स्टेप रहेगी, आगे की प्रोसेस रहेगी, इन्हीं दोनों माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन किया जाएगा, या तो आपको कॉल किया जाएगा या आपको मेल किया जाएगा। इसलिए आप ये दोनों चीज़ बिल्कुल करेक्ट रखें। उसके बाद में आपको देख लीजिएगा क्वालिफिकेशन का सेक्शन आपको दिया गया है। क्वालिफिकेशन के अंदर आपको टेंथ करना है, ट्वेल्थ करना है, और आपने बीएससी किया है तो बीएससी, अगर जीएनएम किया तो जीएनएम, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर भरनी होंगी, ठीक है। पासिंग ईयर भरनी होगी, परसेंटेज मार्क भरने होंगे, यूनिवर्सिटी कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने नर्सिंग की है, ये सारी चीज़ आपको डिटेल भरनी है। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। अगर आपके पास पास्ट एक्सपीरियंस है तो अपना पास्ट एक्सपीरियंस भी यहाँ पर लिख सकते हैं, जिससे आपको क्या होगा, प्रायोरिटी मिलेगी, बेनिफिट आपको मिलने वाला है। अगर किसी से, किसी साथी के पास अगर एक्सपीरियंस है तो वो मेरे, उस मेरे कहने से बिल्कुल लगा दीजिएगा आप, क्योंकि आपको वहाँ पर प्रायोरिटी मिलेगी, बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा वर्किंग इन द, अगर आपका कोई रिलेटिव्स यहाँ पर वर्क कर रहा है एसजीआरएच के अंदर, या फिर आपकी एक्सपेक्टेड एमुलेंट यानी कि आपकी सैलरी एक्सपेक्टेड आप क्या मांगते हो, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दी गई हैं। रिज्यूम्स भी आपको यहाँ पर सेंड करना है, इस चीज़ को आप बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको रिज्यूम भी यहाँ पर अपलोड करना होगा, और रिज्यूम का जो साइज़ है वो आठ एम बी से कम होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिएगा आठ एम बी से कम आपका साइज़ होना चाहिए आपका रिज्यूम का, यानी कि आपके बायोडाटा होंगे उस रिज्यूम के अंदर, और उस रिज्यूम को आपको यहाँ पर चूज फाइल करके डॉक्यूमेंट्स के अंदर, पीडीएफ के अंदर किसी भी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद में आपको क्या करना होगा, फाइनली यहाँ पर सबमिट करना होगा, ठीक है। सबमिट करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर भरा जाएगा, और उसके बाद में जो आगे की प्रोसेस है वो आगे की प्रोसेस या तो मेल के ऊपर बताई जाएगी या फिर आपको मोबाइल नंबर के ऊपर बताई जाएगी, ठीक है। तो ये आपके लिए फुल डिटेल इन्फॉर्मेशन थी जो कि वन बाई वन स्टेप्स के बारे में क्लियरली हो चुकी होगी। अगर जिन साथियों को फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है। साथ में आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे आपको ऐसे ही अपडेटेड वीडियो टाइम से मैं आपका लाता रहूँगा।
जॉब लोकेशन आपकी न्यू दिल्ली रहेगी, इस चीज़ का आप बिल्कुल ना भूलें। सर गंगाराम हॉस्पिटल इसी के अंदर आपकी जॉब लोकेशन आपकी रहने वाली है, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी, बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, तब तक thank you so much. जय मिलेगी, बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा वर्किंग इन द, अगर आपका कोई रिलेटिव्स यहाँ पर वर्क कर रहा है एस जी आर एच के अंदर, या फिर आपकी एक्सपेक्टेड एमुलेन यानी कि आपकी सैलरी एक्सपेक्टेड आप क्या मांगते हो, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दी गई हैं। रिज्यूम्स भी आपको यहाँ पर सेंड करना है, इस चीज़ को आप बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको रिज्यूम भी यहाँ पर अपलोड करना होगा और रिज्यूम का जो साइज़ है वो आठ एम बी से कम होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिएगा आठ एम बी से कम आपका साइज़ होना चाहिए आपका रिज्यूम का, यानी कि आपके बायोडाटा होंगे उस रिज्यूम के अंदर, और उस रिज्यूम को आपको यहाँ पर चूज फाइल करके डॉक्यूमेंट्स के अंदर, पीडीएफ के अंदर किसी भी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद में आपको क्या करना होगा, फाइनली यहाँ पर सबमिट करना होगा, ठीक है। सबमिट करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर भरा जाएगा और उसके बाद में जो आगे की प्रोसेस है वो आगे की प्रोसेस या तो मेल के ऊपर बताई जाएगी या फिर आपको मोबाइल नंबर के ऊपर बताई जाएगी, ठीक है। तो ये आपके लिए फुल डिटेल इन्फॉर्मेशन थी जो कि वन बाई वन स्टेप्स के बारे में क्लियरली हो चुकी होगी। अगर जिन साथियों को फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है। साथ में आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे आपको ऐसे ही अपडेटेड वीडियो टाइम से मैं आपका लाता रहूँगा। जॉब लोकेशन आपकी न्यू दिल्ली रहेगी, इस चीज़ का आप बिल्कुल ना भूलें। सर गंगाराम हॉस्पिटल इसी के अंदर आपकी जॉब लोकेशन आपकी रहने वाली है, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी, बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, तब तक thank you so much. जय।